Hello everyone, welcome back to our YouTube channel peehuandrudracorner. आज की क्लास में हम देखने वाले हैं क्लास सेकंड के बच्चों के लिए Maths Worksheet, और ये वर्कशीट एक रिवीजन वर्कशीट है। बच्चों को हम स्टार्टिंग में क्या पढ़ा सकते हैं, जो बच्चों ने पहले पढ़ा हुआ है लास्ट क्लासेस में, तो उसको कोरिलेट करते हुए हमें बच्चे को नेक्स्ट क्लास की तरफ मूव कराना है। तो हमें बच्चों को क्या स्टार्टिंग में पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, आज की क्लास में हम यही देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली जो भी वीडियोज़ हैं इस टाइप की आपको मिल पाए और आप अपने बच्चों की अच्छे से प्रैक्टिस करा पाएँ। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। So first question is read the boxes and write the number and their expanded forms. तो यहाँ पर बच्चों को कुछ बॉक्सेस दिए गए हैं, इन बॉक्सेस को बच्चों को देखना है और इसमें जो नंबर्स दिए गए हैं इनको रीड करना है और यहाँ पर इनका जो नंबर है वो लिखना है, फिर इन्हीं नंबर को एक्सपेंडेड फॉर्म्स में भी लिखना है। जैसे यहाँ पर दिया है 1 एंड 2 मीन्स 200, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 2, 200 और ये क्या है 110, तो लिख देंगे 1 and 1 2, how many ones 1 2 2, क्या बन गया 212। अब हमें इसी नंबर को एक्सपेंडेड फॉर्म में भी लिखना है, तो बच्चा कैसे लिखेगा 200 1 tens plus how many ones 2 ones. तो इस तरह की प्रैक्टिस आप बच्चों को ज़रूर कराएं। सेम इसी टाइप का नेक्स्ट क्वेश्चन भी है। जैसे यहाँ पर how many hundreds 1 2 3 4, 400 1 2 3, how many tens 3 tens and 1 2 3 4, 4 ones, 434। इसी को हमें एक्सपेंडेड फॉर्म में भी लिखना है। फटाफट से हम इसको भी लिखेंगे 400 plus 3 ten plus how many ones 4 ones. तो इस तरह से बच्चों को आप, अ, इन नंबर्स की एक्सपेंडेड फॉर्म भी लिखने की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Now the next question is write true and false in the given boxes. तो यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं, बच्चों को रीड करने हैं और अगर स्टेटमेंट ट्रू है तो ट्रू लिखना है, अगर फॉल्स है तो फॉल्स लिखना है। जैसे कि फर्स्ट स्टेटमेंट देखेंगे हम, 8 tens plus 3 ones equals to 38, 8 tens and 3 ones makes 83, और यहाँ पर लिखा है 38, तो ये क्या है फॉल्स है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे फॉल्स। नेक्स्ट देखेंगे 9 tens plus 0 ones equals to 9, it next 6 tens plus 6 ones equals to 67, it is false. 6 tens plus 6 ones make 66 और यहाँ पर है 67, तो ये क्या है हमारा फॉल्स है। नेक्स्ट देखेंगे 7 tens plus 3 ones equals to 73, it is true.
Seven tens plus three ones makes seventy three. Next है two tens plus one ones makes twenty. It is false, F A L S E false. तो इस तरह की भी आप बच्चों को प्रैक्टिस ज़रूर कराएं। बच्चों को जो स्टेटमेंट्स इस टाइप से देकर ट्रू फॉल्स लिखने के लिए बोल सकते हैं। Now move to the another question, write the symbol greater than, less than और इक्वल। तो बच्चों को यहाँ पर नंबर कंपैरिजन सिखाया जाता है। बच्चे ऑलरेडी क्लास वन में नंबर कंपैरिजन सीख कर आते हैं, तो यहाँ पर जो नंबर्स हैं वो थोड़े से बड़े हो जाते हैं। जैसे कि बच्चों ने 200 तक अगर सीखा है तो फिर 200 टू 999 तक बच्चे यहाँ पर सीखेंगे। तो ये एक रिवीजन worksheet है, इसलिए मैंने यहाँ पर जो नंबर्स हैं थोड़े छोटे नंबर लिए हैं। तो इस तरह से बच्चों को आप प्रैक्टिस करा सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट है fifty seven dash seventy five, तो fifty seven is less than seventy five. Next देखेंगे one hundred two is less than two hundred one. Next one is three hundred thirty six is greater than three hundred twenty three. तो साइन किस तरफ को जाएगा, थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स। नेक्स्ट देखेंगे nine minus two dash five plus one. तो इस इक्वेशन को बच्चे पहले सॉल्व करेंगे, उसके बाद जो भी आंसर आता है उसके अकॉर्डिंग बच्चे को ग्रेटर देन और लेस देन और इक्वल का साइन पुट करना है। जैसे कि नाइन माइनस टू होता है सेवन, फाइव प्लस वन होता है सिक्स, तो हमारा साइन किस तरफ को जाएगा, seven is greater than six, तो साइन जाएगा हमारा नाइन माइनस टू की तरफ। नेक्स्ट देखेंगे five plus three dash six plus two, तो फाइव प्लस थ्री होता है एट और सिक्स प्लस टू होता है एट, तो हमारा साइन किस तरफ को जाएगा, इक्वल। यहाँ पर हमारा कौन सा साइन आएगा, equal. Five plus three equals to six plus two. Next है one forty five dash five forty one, तो one forty five is less than five forty one. तो इस तरह से बच्चों को नंबर कंपेयर्स करना सिखाते हैं। इन इक्वेशंस के फॉर्म में भी आप बच्चों को ज़रूर सिखाएं। Now move to the next question, write the number and number names. It is also very interesting and important question. इस टाइप की कंडीशंस देकर बच्चों को आप ज़रूर इस टाइप की प्रैक्टिस कराएं। बच्चों की लॉजिकल थिंकिंग इससे काफ़ी अच्छी होती है। बच्चे नए नए जो चीज़ें हैं वो क्रिएट करना सीखते हैं। जैसे कि if triangle equals to hundred, rectangle equals to ten and circle equals to one. तो ट्रायंगल इक्वल्स टू हंड्रेड दिया है तो हम पहले ट्रायंगल्स को काउंट कर लेंगे। One two three four, how many triangles, four. यहाँ पर हमें फोर फिल करना है। Next rectangle equals to ten, तो हम टेंस पे जाएंगे तो टेंस हमें कितने दिए हैं, वन टू थ्री, तो यहाँ पर हम थ्री फिल करेंगे। Next circle equals to ones, तो सर्कल कितने दिए हमें, वन टू, तो हमारा नंबर क्या बना, फोर हंड्रेड एंड थर्टी टू। अब इसी नंबर को हमें नंबर नेम में लिखना है। जैसे कि हम लिखेंगे फोर हंड्रेड थर्टी टू, इस तरह से। नेक्स्ट है, यहाँ पर भी एक कंडीशन दी गई है, इसको भी हम देखेंगे। जैसे कि यहाँ पर ट्रायंगल कितने दिए गए हैं, 1 2 3 4 5 6, तो यहाँ पर हम 6 फिल कर देंगे। नेक्स्ट है टेंस, तो टेंस कहाँ दिए हैं हमें, 2 दिए हैं, 1 2, तो यहाँ पर हम 2 फिल कर देंगे। एंड वंस कितने हैं हमारे पास, 1 2 3 4 5 6, 6 वन से, तो इसको हम यहाँ लिख देंगे। हमारा नंबर क्या बना, 626। अब इसी नंबर को हम यहाँ पर फिल करेंगे, 600 इस तरह से। नेक्स्ट देखेंगे तो यहाँ पर हम सबसे पहले ट्रायंगल काउंट करेंगे, क्योंकि हमारे जो ट्रायंगल हैं वो 100 प्लेस पे हैं। 1 2 3 4 5 6 7, 7। नेक्स्ट रेक्टेंगल कितने दिए हैं, 1 2 3 4 5 5। एंड सर्कल कितने दिए हैं, 1 2 3 4 4। तो हमारा नंबर आया 754। इसको हमें नंबर नेम्स में लिखना है, इसको भी हम फिल कर देंगे। तो इस तरह की <clears throat> तो इस तरह की प्रैक्टिस भी बच्चों को आप ज़रूर कराएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्कल द करेक्ट नंबर। तो यहाँ पर बच्चों को नंबर नेम दिया है, इस नंबर नेम के अकॉर्डिंग बच्चे को करेक्ट जो नंबर है वो सर्कल करना है। जैसे कि फर्स्ट जो हमें नंबर नेम दिया है 403, क्या दिया है, 403। तो 403 जहाँ भी लिखा है उसको हमें सर्कल बनाना है। जैसे कि ये लिखा है 430, ये है 403, तो इसको हमें सर्कल बनाना है। नेक्स्ट है 828, क्या लिखा है, 828, तो ये लिखा है 288, 928 and this one is 828, तो इसको हमें सर्कल बनाना है। नेक्स्ट है 101, तो 101 हम कैसे लिखते हैं, 101, 100 या 110। सो करेक्ट नंबर क्या है हमारा, 101। नेक्स्ट है 731, तो 731 हम नंबर्स में कैसे लिखेंगे, 730 क्या है, 730 एंड 731 मीन्स 731, इसको हमें सर्कल बनाना है। नेक्स्ट देखेंगे 553, तो 553 हम नंबर्स में कैसे लिखेंगे, 550, 555, 555 एंड 553, 553, इसको हमें सर्कल बनाना है इस तरह से। तो इस तरह से बच्चों को आप प्रैक्टिस करा सकते हैं नंबर नेम्स के अकॉर्डिंग हमें नंबर कौन सा चूज करना है। Now come to the next question, fill in the blanks. तो यहाँ पर कुछ ब्लैंक्स दिए गए हैं, बच्चों को कंप्लीट करने हैं। जैसे कि दिया है dash 400 plus 2 tens plus 9 ones, it makes 429। Next है 135 equals to dash 100 plus dash tens plus dash ones, तो 100 3 tens plus 5 ones. Next है dash 500 plus 8 tens plus 9 ones, तो 500 eighty nine. Next देखेंगे five hundred fifty five, तो five hundred fifty five, five hundred five tens plus five ones. तो इस तरह की फिल इन द ब्लैंक्स की भी प्रैक्टिस आप बच्चों को ज़रूर कराएं। Now the next question is write the place value of the underline digit. तो बच्चों को यहाँ पर place value लिखनी है जो भी नंबर दिया है उसके अकॉर्डिंग। जैसे कि फर्स्ट नंबर दिया है 216, तो यहाँ पर 6 की place value पूछी गई है, तो 6 की place value क्या होगी, 6। नेक्स्ट है 321, तो यहाँ पर 3 की place value पूछी गई है, तो 3 की place value क्या होगी, 300। नेक्स्ट है 534, तो 534 में 3 की वैल्यू क्या है, 30। तो place value बच्चों को हम एक सिंपल सी बात बता सकते हैं यहाँ पर, जो भी जो place value होती है वो डिपेंड करती है नंबर की पोजीशन पे। जैसे कि ये नंबर कौन सी पोजीशन पे है, वंस पे है, तो इसकी जो place value होगी सेम होगी। नेक्स्ट है 321, तो 321 में 3 की place value क्या है, 300। क्यों है, क्योंकि 3 हमारा कौन सी प्लेस पे है, 100 प्लेस पे है। नेक्स्ट है 534, तो यहाँ पर हमने 3 की पोजीशन देखी, 3 की पोजीशन कहाँ है, टेंस पे है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, 30। ऐसे ही नेक्स्ट देखेंगे 436, 436 में 4 की place value क्या है, 400, क्योंकि 4 का हमारा फोर, 4 जो है हमारा 100 प्लेस पे है। नेक्स्ट देखेंगे 541, तो 541 में 1 हमारा कौन सी प्लेस पे है, वंस प्लेस पे है, तो इसकी जो वैल्यू क्या होगी, 1 होगी। नेक्स्ट है 333, तो 333 में जो ये वाला 3 है कहाँ कौन सी प्लेस पे है, टेंस प्लेस पे है, तो इसकी place value क्या होगी, 30। तो इस तरह से बच्चों को आप बता सकते हैं जो नंबर जिस पोजीशन पे होता है, वंस पे हो, 100 पे हो या फिर टेंस पे हो, उसकी वही place value होती है। Now write the number which are shown on abacus. तो यहाँ पर कुछ बीट्स दिए गए हैं, इन बीट्स के अकॉर्डिंग बच्चों को नंबर यहाँ पर फिल करना है। जैसे कि वंस प्लेस पे हमें कितने बीट्स दिए गए हैं काउंट करना है और यहाँ पर फिल कर देना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो यहाँ पर हमें 9 फिल करना है। नेक्स्ट देखेंगे 1 2 3 4 5 6 6। नेक्स्ट है 1 2 3, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 3। तो नंबर हमारा क्या बन गया, 369। ऐसे ही नेक्स्ट कर लेंगे, यहाँ पर हम नंबर्स काउंट करेंगे 1 2 3 4 5 6, यहाँ पर हमें 6 लिखना है। 1 2 3 4 4 1 2, तो नंबर क्या बना हमारा 246।
तो इस तरह से ये worksheet कंप्लीट होती है। तो ये थी आज की worksheet. आज की worksheet आपको कैसी लगी? I hope informative and helpful लगी हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली जो भी वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। साथ ही इसका पीडीएफ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर आप इसको जाके डाउनलोड कर सकते हैं, बच्चों की प्रैक्टिस करा सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.